Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम Shivendra Singh है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे किस तरीके से हम यम पैकेज मैनेजर को कॉन्फ़िगर करते हैं और किस तरीके से उसके थ्रू हम लोग कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं। तो बिफोर इसको जानने से पहले आप अगर मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं यम होता क्या है। तो अगर हम यम के बारे में बात करते हैं तो एक कमांड लाइन पैकेज टूल है जिसमें जिसका फुल फॉर्म होता है Yellowdog Update Modifier, जो कि एक रेड हैट के एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करने के लिए काम में आता है। और इससे, इससे मतलब इसका यूज़ करके आप आ, कोई भी पैकेज को update कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो, अनइंस्टॉल कर सकते हो और through this command line interface के थ्रू। तो इसके पहले भी ऑलरेडी हम लोगों ने rpm के थ्रू देखा हुआ है कि किस तरीके से packages को हम लोग इंस्टॉल करते हैं, किस तरीके से क्वेरी करते हैं। तो वही चीज़ हम लोग इस पर भी देखेंगे। अगर थोड़े से अगर इस बारे में और जानना चाहते हैं तो देखिए, अगर मैं किसी पैकेज को इंस्टॉल करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपली यम इंस्टॉल और पैकेज का नाम, और तो इससे क्या हो जाएगा, आपका packages इंस्टॉल हो जाएंगे। अगर मुझे किसी पैकेज को update करना है तो यम update पैकेज का नाम डाल दूंगा तो वो यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। अगर मेरे को किसी पैकेज को डिलीट करने का है तो मैं यम डिलीट पैकेज का नाम डालूंगा तो वो डिलीट हो जाएगा। अगर मुझे सर्च करना है तो मैं यम सर्च करके उस पैकेज का नाम डाल के भी सर्च कर सकता हूँ। और अगर आपको पूरे लिस्ट चेक करनी है कि कितने मेरे पास packages हैं तो यम लिस्ट ऑल इंस्टॉल कर देंगे तो जो जो पैकेज इंस्टॉल होंगे वो सारे पता चल जाएंगे। अगर आपको इसका यम का कैशे क्लियर करना है तो आप लगा सकते हो यम क्लीन ऑल। तो गाइज ये packages क्या होते हैं? packages मतलब जो आपकी सर्विसेज हो गई, जो आप इस पर इंस्टॉल करोगे या कोई एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करने का है तो वो हम packages बोलते हैं। और गाइज इसके पहले और जानना चाहेंगे तो इसमें दो चीज़ें और होती है, एक BaseOS की होती है और एक आपकी AppStream करके इसमें रेपोजिटरीज बनती है, उसी के थ्रू आप सारे एप्लीकेशंस इंस्टॉल करते हैं। तो चलिए हम इसे इंस्टॉल करने के लिए अपने रेड हैट के मशीन पे चलते हैं। अपने पहले मशीन पे तो टर्मिनल ओपन कर लेते हैं। नाउ टर्मिनल बड़ा कर लेते हैं। ओके, सो अब मुझे अगर packages इंस्टॉल करने तो मुझे यहाँ पर रेपोजिटरी, एक रेपोजिटरी बनानी पड़ेगी। तो उसे कैसे बनाते हैं वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग, हमारे पास इसका एक आईएसओ इमेज होना चाहिए जहाँ पर आपका packages होंगे। तो यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी इसकी डीवीडी माउंटेड है, तो उसे अगर चेक करना है तो हम लोग एक बार डीएफ कमांड लगा लेते हैं। डीएफ कमांड लगाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मेरे पास मीडिया के ऊपर आरएचएल की इमेज है। तो सबसे पहले इसे मैं अपने मशीन पर कॉपी कर लेता हूँ। तो कॉपी करने से पहले मुझे इसे माउंट करना पड़ेगा।
तो हमने एम एन टी में इसको माउंट कर लिया है। इसके बाद मैं इसे एक फोल्डर में कॉपी कर लेता हूँ। तो कॉपी करने के लिए पहले एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लेते हैं हम लोग। सो एम के रूट के ऊपर मैं एक डायरेक्टरी बना रहा हूँ आर एच एल करके, और उसी के अंदर से हम लोग कॉपी कर लेंगे। तो हम चलते हैं C D slash M N T के अंदर पे और उसके बाद सी पी कमांड लगाएंगे, C P slash M N T, और यहाँ पर स्टार लगा देते हैं। मुझे सारा चीज़ कॉपी करनी है और कॉपी कहाँ करना है मुझे आर एच एल के अंदर पे, स्लैश आर एच एल के अंदर पे, और वर्बसली कर लेते हैं तो इसलिए एक स्विच भी लगा लेते हैं, तो हाइफन ए वी। तो ये अभी जब तक कॉपी हो रहा है तब तक हम लोग एक पै और ओपन कर लेते हैं, और जहाँ पर हम लोग इसकी फाइल बनाएंगे इसे हम कॉपी होने देते हैं। तो हम टैब पे चलते हैं, मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ। अब जिस फाइल को हमको एडिट करना है उस लोकेशन पे चलते हैं। तो हम उस लोकेशन पे चलते हैं, तो C D slash E T C slash हमको जाना है yum dot repos dot D में, और उसके बाद एंटर कर लेंगे। तो इधर अगर मैं यहाँ पर चेक करता हूँ इस डायरेक्टरी के अंदर पे क्या है, तो गाइज एक ऑलरेडी पहले से एक रेड हैट रेपो करके बना हुआ है, बट हम इस फाइल को यूज़ नहीं करेंगे। अगर इसके कंटेंट देखना चाहो तो आप यहाँ पर लिख सकते हो रेड हैट डेट रेपो में। तो ये आपको कुछ एक उनके ऑटो जनरेटेड फाइल है, इसकी हमको जरूरत नहीं। हम यहाँ पर एक अपना नया फाइल क्रिएट करेंगे, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर चलते हैं, एक फाइल बनाएंगे विम, विम के एडिटर का यूज़ करके, और मैं उसका नाम दे दे रहा हूँ शिव। लेकिन यहाँ पर एक्सटेंशन हमेशा याद रखना है कि आपको रेपो एक्सटेंशन देना है, इसके बिना आपका फाइल बनेगा नहीं। तो ये फाइल ओपन हो गई है। अब यहाँ पर मुझे इसे एडिट करना है तो इंसर्ट करते हैं। आफ्टर इंसर्टिंग अब यहाँ पर हम लिखेंगे, हमें दो रेपोजिटरी बनानी है इसी के अंदर पे। तो पहले वाले का नाम मैं दे दे रहा हूँ बेस। फिर हम कमांड लिखना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आपको ये baseurl चाहिए तो इसका ये कहाँ से मिलेगा, जहाँ पर आप फाइल को कॉपी कर रहे हैं उस लोकेशन से आपको उठाना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं अभी एक टर्मिनल ओपन और कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर तो अभी कॉपी हो रहा है डेटा। थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, इसको कॉपी होने देते हैं। आफ्टर कॉपी होने के बाद फिर हम इसको अपनी फाइल को एडिट करेंगे।
तो गाइस पूरी फाइल कॉपी हो चुकी है। तो एक बार हम लोग अपने इस फोल्डर पे चलते हैं। तो जैसे C D slash R H L और यहाँ पर हम एक बार इसको क्लियर कर देते हैं। नाउ विल चेक कि हमारी फाइल पे डेटा क्या क्या है। तो हम लोग यहाँ पर एल एस लगा लेते हैं या एल एल कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर देखिए आपके पास एक BaseOS है और एक AppStream है। तो मुझे ये लोकेशन में जाने का है और ये लोकेशन ही मैं वहाँ पर आपका baseurl होगा। तो पहले इसके लिए करते हैं हम लोग सी डी BaseOS और फिर यहाँ लगाते हैं हम लोग पी डब्ल्यू डी, एंटर करते हैं। तो अब हम लोग हमारी ये लोकेशन है, हम इस लोकेशन को कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और उसके बाद हम अपने फाइल पे चलते हैं जो हमारी फाइल थी। तो भी हमारा बेस लोकेशन ये हो गया। आ, इसको भी हम लिखेंगे base equal to file colon slash slash और जो वहाँ से कॉपी किए थे उसको पेस्ट कर देते हैं। देन इसमें gpgcheck equal to 0 और इनेबल इक्वल टू 1। तो ये हो गई BaseOS के लिए। ऐसे ही हम लोग एक रिपोजिटरी और क्रिएट करेंगे जो कि हमारे AppStream के लिए रहेगी। तो नेम दे देते हैं, के बाद G P G, gpgcheck equal to 0 और इनेबल इक्वल टू 1। इसका सेव कर देते हैं डब्ल्यू क्यू करके। नाउ चेक करेंगे कि हमारी रिपोजिटरी बनी है कि नहीं। तो इसके लिए हम लोग चेक करेंगे, कमांड है yum repo list all। अगर ये बन जाएगी तो आपको यहाँ पर packages दिखा देंगे क्लियर है कि नहीं। तो इसको अगर आप चेक करोगे तो आप तो यहाँ पर देखिए BaseOS में कुछ तो भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो हमारा कुछ फाइल में लिखने में तक प्रॉब्लम हुआ होगा। तो एक बार हम अपनी फाइल्स को फिर से चेक कर लेते हैं।
सो हमने जो यहाँ पर फाइल में एक इशू है कि हमने यहाँ पर ये कर दिया। अब ना इसको सेव कर देते हैं। सेव किए ना, वापस से हम चेक करते हैं। तो गाइस ये, ये आपकी रिपोजिटरी क्लियर हो गई। देखिए यहाँ पर आपको एप्लीकेशन हो गया। अब अगर मुझे कोई एप्लीकेशन देखना है कि इंस्टॉल करके कैसे होता है इसमें, तो हम एक छोटा सा एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं जो कि है यम इंस्टॉल। पहले तो हम लोग चेक कर लेते हैं कि वो सर्विस है कि नहीं हमारे पास। सो हम लोग कर लेते हैं system C T L status V S F T P D. हाँ, तो ये सर्विस हमारे पास है नहीं, तो अब ये इसी सर्विस को हमको इंस्टॉल करना है। तो इस बहुत ईजी है, यह install V S F T P D और उसके बाद हाइफन वाई, आप एंटर प्रेस कर दीजिएगा। तो अगर ये आप देखेंगे अपने आप ये packages install होना स्टार्ट हो गए। अभी पूरे पैकेज इसमें तीन पैकेज लग रहे थे तो इन्हें इंस्टॉल कर दिया। चेक करने के लिए वापस से मैं स्टेटस देखता हूँ। तो गाइस देखिए ये लोडेड है और इस तरीके से ये सर्विस इंस्टॉल हो गई है। तो गाइस इस तरीके से आप यम रिपोजिटरीज का यूज़ कर सकते हो क्रिएट करने के लिए और packages install करने के लिए। और जो आपका इसकी फाइल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो जरूर आप इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहे। Thank you.